स्टुदेंट्स आज से हम स्टार्ट करें हमारी एक्सराइज, एक्सराइज स्टार्ट करें, एड्मिशन ऑफ पार्टनर हमारा टॉपिक है, एक्सराइज का लिड्र चुछ न बस अब्रेघाज करें एक्सराइज, नो कि मैं बचार्ट पार्टनर करें तो समसे पहला गूघर्ट जो शो को और रधा चुका हूँ वहें टेबल, Profit and Loss Adjustment Account, Particular Amount, Particular Amount, Partners Capital Account में Particular Particular Partners के Name आते हैं Balance Sheet, Liability Amount, Assets Amount, Amount और Working Note में आपको Cash Account बनाना है और अगर कोई और Calculation होती है तो हम Separately आपको दिखाएंगे तो आज से हम कर रहे हैं हमारी Exercise Unsolved Question No. 1 Question क्या है? विक्राब और परंदिंग्या Share Profit and Losses 2-3 इनका Ratio कितना है? 2-3 ओके? फिर आगे लिखा है उनके Balance Sheet, Library Assets जिसमें हमें कुछ Adjustment पढ़के मार्क कर लेना है कि किसको Inner में लिखना है किसको Outer में लिखना है They Agree to Admit Avani अवन ही आई है और यह 1x4 अपना Share लेके आई है In Future Profit के लिए और ब्रिंग किया है Third Question में Furniture जाया है उसे भी मार्क कर दीजें और फिर आपका Bad and Doubtful debt पे डेटर को टिक मार्क कीजें और Stock Value भी है उसे भी टिक मार्क कर दीजें Last में लिखा है The Capital of all the Partners to be adjusted in their new profit and loss ratio and access amount be transferred to their loan account यह थोड़ी से अब बड़ी बात होगी क्योंकि इसमें आपको new profit sharing ratio निकालना पड़ेगा बाद में Capitals को adjust करके फिर उसको loan account में shift करना है तो बाकी question normal है बस यह last entry पर ही आपको जाधा ध्यान देना है चलिए Let's start हमारी पहली entry आ रही है Creditor तो Creditor आता है इदर कितना amount है 1,05,000 Spelling भी देखके लिखना है amount भी देखके लिखना है Creditor 1,05,000 उसके बाद हमारा आ रहा है Capital Capital हमेशा इदर आता है Buy Balance कितना है Capital? विक्रम का 75,000 है और प्रदिन्या का भी 75,000 है यह ज़रा जीब सा नाम है मैं लहीं नहीं पारा है तो don't mind it उसके बाद हमारा आ जाएगा Assets तो Assets के हैंदा सबसे पहले आ रहा है Cash Cash Balance हम Cash Column में लिखते हैं तो यहां पर रहेगा 2 Balance 7,500 यह लास्ट यह की Balance Sheet का Cash है फिर Land and Building वही Assets होता है Land and Building How much? 37,500 Adjustment है जी हां है तो Inner Column में 37,500 Inner Column में और Line छोड़ देंगे आप Next Entry हमारी Plant Plant में Adjustment नहीं है तो Direct 45,000 Outer Column में जाएगा Okay फिर हमारा आ रहा है Furniture Furniture कितना है? Inner Column Y Inner Column Adjustment है Stock Stock में भी Adjustment है Inner Column में लिखेंगे 75,000 Next Entry के हमारी Dator Dator हमारा 87,000 Inner Column में Y Inner Column क्योंकि इसमें भी Adjustment है Adjustment पढ़ेंगे Avni शेल ब्रीं यह आगे आएगा 1x4 अभी नहीं आएगा 37,500 Capital Capital के दर आता है? Buy Cash Avni के Column में 37,500 बाकि वो कहले के आएगे Good Will बाकि Cash का Second Effect इदर आएगा 2 Avni 37,500 Good Will आएगी इदर Buy Good Will कितना है Good Will आपका Total 30,000 है उसको आप Ratio में Divide करेंगे तो Ratio में Divide करना हम आपको पहले भी बता चुके है तो एक Good Will आएगी आपके 12,000 ओके और एक Good Will आएगा आपका Amount 18,000 इसे Ratio Division कैसे होता है Ratio Given है Vikram और प्रदिन्या का 2,3 तो Vikram का है 2 और Second Partner का है 3 इन दोनों को Add करते हैं और Denominator में आता है तो 2 by total 2 by 5 of the amount Second Partner 3 है तो 3 by 5 of the amount अब चाहिए Good Will निकालना हो General Reserve निकालना हो Profit and Loss निकालना हो कोई भी Ratio Capital निकालना हो उसका एक ही Method होता है कि आप इस तरह Ratio लिखके और उस Amount से उसको निकालना आएगा जैसे यहां पर यह आंसर आ रहा है सिग्जा और सिग्जा 12,000 और 18,000 तो इस तरह से रिशुन निकालते हैं एक ही Method है हर Question में तो यह Good Will जाएगी उदर पर तो गुडविल तो गुडविल का एक Effect ही तरह आएगा टोडल गुडविल 30,000 थी जो मैंने Cash में लिखती है और यह Old Partners अपने रेश्यो में डिवाइड कर लिया है अब आपके कुछ adjustment है जैसे Land & Building Value 45 है तो जो Value होता है उसको बाहर लिख देते है 45,000 Land & Building की Value है बढ़ यह ज्यादा हुई है यह इंक्रीज हुई है तो यह प्लस लगाएंगे Appreciation हुआ है दोनों को आपसे Minus करेंगे तो यह 7500 इतना Appree हुआ है Appree का Second Fact इदर आएगा By Land & Building 7500 Okay फिर नेक्स आपका Furniture Depreciate 10% तो यह Furniture Depreciate यहने Minus 10% Depree 300 227 और यह 300 आएगा 2 Furniture Depree 300 Okay Provision for Bad & Doubtful Maintain 5% यह डेटर हमने लिख रखा है Minus 5% RDD 87,000 का 5% कितना होगा तो 10% 8700 उसका आदा होगा 4350 कितना होगा 4350 बाहर minus करके आएगा 82,650 Okay और यह डेटरेस का 2 RDD 4350 Okay चलिए Next Entry Stock to be valued 82,500 Stock की value है 82,500 यह increase हुआ यह decrease हुआ Increase हुआ है Increase को plus appreciation कहते हैं कितना हुआ है 75,500 आएगा और यह appry है इसका second effect इदर आएगा Buy Stock 7,500 Okay तो यह मैंने सारी Entry यहां लिग दी हैं सिर्फ हमने लास्ट में New Profit Sharing Ratio नहीं निकाला है क्योंकि उसके लिए separate calculation मुझे आपको दिखानी पड़ेगी तो वह मैं आपको separately दिखा रहा हूँ Okay So students अब हम निकालेंगे इस question में New Profit Sharing Ratio और फिर उस ratio से हम capital find करेंगे और उसको partner's card में लिखके फिर आके चलेंगे तो New Profit Sharing Ratio कैसे निकालते हैं Okay इसका method यह है कि एक चीज होती उसे आप कहते है Balance of 1 क्या कहते है balance of 1 तो balance of 1 क्या होता है 1 minus वो ratio जो Mr. Avani लेके आई है Miss Avani तो वो कितना था ratio Avani का 1 by 4 balance of 1 कैसे निकालते हैं 1 minus admit partner जो ratio जो उसका future share होता है ठीक है ना तो 1 मेंसे उस future share को minus कर देते हैं तो यह कितना है एक answer फोई maps आना चाहिए थोड़ा असा 4 1s are 4 denominator multiply cross multiply 4 1s are again 4 और 1 1s are 1 तो यह आए आए आपका 3 upon 4 ओके New profit sharing ratio निकालने के लिए आपको balance of 1 निकालना होता है वो क्या होता है balance of 1 is equal to 1 minus the future share of a admitted partner ओके फिर इसका calculate किया तो यह 4 by 3 by 4 आगया ठीक है अब क्या करेंगे अब आप इसको new profit sharing ratio निकालने के लिए याने new ratio is equals to होता है old ratio multiply this balance of 1 अब बताइए new ratio सबसे पहले किस के आप निकालने है विक्रम का तो विक्रम का होगा old ratio क्या था विक्रम का 2 by 5 इस question में विक्रम का old ratio क्या given है 2 by 5 into this 3 by 4 balance of 1 तो क्या आगया 6 by 20 इसको sign में रखे इसे cancel नहीं करना है इसको reduce forming लिखना है ऐसे लिखना है फिर दूसरा कौन है प्रदनिया है जो भी नहीं है whatever प्रदनिया का क्या है old ratio 3 by 5 given है 3 by 5 हम कर चुके हैं और balance of 1 क्या है आप 3 by 4 3 by 5 given है 3 by 4 है balance of 1 multiply करें क्या आएगा 339 by 20 अब आप अवनी का भी करेंगे अवनी का तो कुछ भी old given नहीं है उसका future share क्या है 1 by 4 तो आप denominator आपको same बनाना है यह भी 20 यह भी 20 तो denominator same करना है तो पहले capital निकालना पड़ेगा तो total capital क्या हो जाएगा total capital is equal to हो जाएगा जो capital अवनी लाई थी कितना लाई थी है अवनी capital in my question 37,500 अवनी का capital क्या था अवनी का capital क्या था admitted partner का capital क्या था 37,500 into reciprocal of future share future share क्या था 1 by 4 तो 1 by 4 के reciprocal क्या होता है reciprocal क्या होता है 4 by 1 इसे आप multiply कर लीजे तो इसे solve करके आपका answer आएगा 150,000 okay यह total capital आया है आपका जिसमें आपने कैसे निकाला है sharing capital into reciprocal of the future share reciprocal करते है 1 by 4 का 4 by 1 okay जो admiration हो रहा है जिस partner का उसके capital जो वो लेके आया है उसको आप उसके future share के reciprocal से multiply कर देंगे 1 by 4 का reciprocal 4 by 1 तो यह आया अब इसको आप तीनों को बाटेंगे new ratio में तो new ratio में कैसे जाएगा new ratio क्या है आपका number one विक्रम का विक्रम का ratio था 9 by 6 by 20 तो 6 by 20 of 1 lakh 50,000 तो यह कट कर दीजिए आप यह क्या हैगा यह आएगा आपका 45,000 Got it ऐसे प्रदिन्या का क्या है प्रदिन्या का है 9 by 20 of 1 lakh 50,000 1 lakh 50,000 0 से 0 cut ओके तो आप यह जब कटिंग करेंगे तो मैंने calculate कर लिया इस cancer आ रहा है 6,7,500 और नास्ट में कौन बचा अवनी खुद तो अवनी का क्या ratio है हमारा 5 by 20 of 1 lakh 50,000 तो इसे आप कट करेंगे तो इसका अंसर आ रहा है आपका 37,500 ओके तो यह तीन capital आ गए 45,000 एक 67,500 और एक 37,500 यह तीनो आपके जो amount है वो partners account में इधर जाएंगे कैसे जाएंगे 2 balance करके 2 balance विक्रम का कितना है 45,000 प्रतिनिया कितना है 67,500 अब निका कितना है 37,500 यह आपका new profit sharing ratio जो मैंने निकाला ratio उससे मैंने फिर capital निकाला और फिर उसको मैंने partners account में shift कर दिया है हमेशा new profit sharing ratio ऐसी निकलेगा और ऐसे ही आपको capital निकालने के बाद यहां transfer करना है चलिए अभी हमने profit and loss निकाला है तो पहले profit and loss निकालता है फिर shift करके balance करेंगे यह कैसे निकलेगा total कीजिए total 15,000 तो यह 15,000 इदर आएगा यह obviously कम है तो 15,000 जादा है तो 15,000 का 15,000 पहले लिख दिया अब जादा से जब कम को minus करेंगे तो यह आएगा 15,000 में से जब आप यह तो यह आएगा 10,000 10,350 अब 10,350 profit आया है जो दोनों का है ठीक है न जो पार्टनर्स में जाएगा तो यहां टू पार्टनर्स capital में जाएगा तो यह टू पार्टनर्स में जाएगा किसका विक्रम और प्रदिनिया ठीक है तो वही जैसे ratio आप निकालते हैं किस भी question में इसका भी निकलेंगे तो 10,350 का जैसे goodwill में मैंने निकाला था ratio जैसे same goodwill में निकाला था उसी way में आप इसका भी निकालेंगे और इसका अमांट आएगा विक्रम का 4,140 और प्रदिनिया का 6,210 यह दोनों कौन आए profit यह profit का शिफ्ट होगा partners account में इदर आएगा buy profit and loss कितना amount है विक्रम का है 4,140 और प्रदिनिया का है 6,210 अब इसका हम totaling करेंगे तो यह total कितना है first 91,140 तो obviously यह जाधा है तो यहां लिख दीजे 91,140 90,000 91,140 में से जब यह 45 गया हो तो यहां क्या आएगा to loan account क्योंके उसे loan word है यूज किया है कि access को loan में shift करो तो यह आएगा 46,140 40 6,140 अब प्रदिया का total करो इसका total आ रहा है 99,210 तो obviously यह जाधा है जाधा को पहली ले दीजे 99,210 यह 99,210 में से जब यह 67,500 जाएगा तो यह बचेगा 31,710 जाधा और यह जाधा 37,500 तो यह बचेगा 37,500 चलिए अब मैं shift करके आपको totaling balance दिखा देता हूँ okay pause करके video so students मैंने calculation कर लिए और इक बार मैं फिर आपको बता दू कि मैंने सारी अंडुयां लिख दी थी अब उसके बाद मैंने यह भी आपको दिखा दिया लिए फिर भी बता दू इसको जब मैंने balance किया तो यह मेरे दो profits आए यह दोनों profit यहां shift हो गए okay फिर मैंने इसका total किया विक्रम का तो विक्रम का मेरा loan balance आ रहे है और प्रदिया का loan balance आ रहे है और अवनी का नहीं आ रहे है क्योंकि अल्रेडी tally हो रहा है इसलिए balance नहीं हुआ है यह same amount यह tally हो गया है अब यह दोनों amount कहा जाएंगे loan amount loan amount जाएंगे इधर loan account में विक्रम प्रदिया का total भार है और यह जो balance आया था तीनों का new profit sharing ratio से वो capital यह shift हो जाएगा और उसका total यह आ गया फिर नीचे मैंने cash का भी total कर लिया है इस side कुछ नहीं है तो यह 75 75 तो यह 75 तो balance भी 75 तो shift भी 75 होगा yes or no अब मैंने दोनों side को जब add किया तो add करने के बाद यह मेरा tally हो रहा है exercise question number one unsolved अबने किया है इसके बाद इसके आगे question करेंगे कोई भी doubt कोई बात clear नहीं है तो उसको आराम से आप पहले note कर लीजे इस पूरी solution को note कर लीजे और फिर mark कीजे कौनसी entry कौनसी आपको calculation clear नहीं है और वह आप पूर सकते हैं और यह वाली calculation आपको करनी होगी इसके practice करनी है आगे भी questionnaire में कराता होगा चलिए thank you